अब नेपाल के पहारों में जो पन्ता है अथवरे खुरसाली जो 30 चाट माचा है अब नेपाल के पहारों में मिलता है काट माण वह तो ढूरी तैवाद बोलोग मतलब बना रही है अचार यह देखिए यही है अकबर एक खुरसानी जिसको डल्ले खुरसानी भी बोलते हैं और यह लाल है बहुत थी तीखा है खाने के बाद ऐसे लगता है जैसे कान से द्रुमा निकल जाता है यह देखिए भावी बना रही है इसका अचार डल्ले खुरसानी जो पहार में नेपाल के पहारों में मिलता है काटमांडू साइड में और भी इधर पहारों में हर जगा मिलता है लगभग तो अभी मंतली से यह बनाने जा रहे हैं भावी इसका अचार डल्ले खुरसानी का अ अजवाइन यह अजवाइन का मसाला है अजवाइन मेथी धनिया जीरा सर्सो गरम मसाला तेजपात यह सब मिला करके पिसा हुआ है भूनकर पौडर बनाया हुआ है और ये स्वाद अनुसार नमक है और ये निम्बू है कितना पीस निम्बू है ये ये तीन चार पीस निम्बू है और ये तेल है और ये क्या है हल्दी पीला वाला तो पीला वाला ये हल्दी है और इसमें अलग से मिर्च नहीं डालना पड़ेगा क्योंकि ये तो खुद ही तीखा है और तीखा इतना नहीं ये जैपनीज मिर्ची के अनुसार एकदम तीखा है मतलब नेपाल में सबसे तीखी मिर्ची है यह तराई में चुपी बिहार में ऐसे मिर्ची नहीं मिलता है या मिलता होगा पहारो साइड में बहुत मुश्किल से यह देखिए कैसे बना रही है और इसको बनने के बाद तुरंत तो यह इतना जल्दी नहीं बनेगा मतलब इतना अच्छा टेस्टी दीरे दीरे टेस्ट बढ़ेगा यह जब यह पूरा सोख लेगा तब यह देखिए पूरे मगन हो करके बना रही है क्या सब डाल दिये पहले इसमें मसाला नमक और निम्बू डाल रही है और यह तेल डाल दी और इसको एक प्लास्टिक जो है पॉट में बना रही है भावी बोल रही है वीडियो को लाइक किजिए कमेंट किजिए और चैनल को सब्सक्राइब किजिए और दूसरे दिन दूसरे भाग में फिर दूसरी आइटम बना कर दिखाएगी भावी तो अभी अभी क्या बोल रहे है भाए भाए धन्यवाद बन गया तो यह कितने दिन के बाद अच्छा टेश्ट बन जाएगा या अभी से खा सकते हैं खाने के लिए अभी से खा सकते हैं और यह एक आपना के बाद बहुत अच्छा टेस्ट बन जाएगा, इसको कितने दिन तक रख सकते हैं, दो साल तक चलेगा यह, खराब नहीं होगा, फंगस फभुंदी नहीं लगेगा, तुमतलब इसको आप एक बार तेल में और एक बरतन में रखना पड़ेगा, तेल डुबा करके एक दम अच्छा से तेल रख करके इसको दो वर्स भी खा सकते हैं, जिस पॉट में रखेंगे, उसमें तेल भर करके रखना पड़ेगा, तो यह सच्छ सड़ेगा नहीं, और टेस्ट बढ़ेगा ही, है ना, हाँ, तो यह भावी के तरब से यह आइडिया है, इनको अनुभ मैं जिस पूट कर देल भर्स भी को वर्स भी कि बावी को यह आइड़ेगा है, आइड़े बीजसरा पड़ेगा है, ठी जाम उन्यान पड़ेगा है, यह सब ग़ेगा है, इसा क्रतावा नहीं तो कर दोटा है, बीजसरा नहींए हाँ, हिण को बावी के तोWow zh पर्दा हटाए देँ ना, पर्दा हटाए देँ ना, त्रियंका, त्रियंकाए थे ना, ते हटाए देँ ना गाम गई साफ्य वाबस्वाइना तोरी को साग कस तो मतलब के तीतो लाग्षा तीतो लाग्षा देखे बावी ने साग खड़ी दी है कि तोरी होता है सरसर अलग होता है इंडिया में भी 12 सर सव अलग होता है इस्सका साग ये देखे अब इसका साग बनायेगी भावी कितने का दिया है ये दो मुठा 45 रुपय नेपाली मित्रो यह 45 रुपय नेपाली का दिया है और यह मतलब पूरा बनाएगी काटेगी नहीं छोटा छोटा पीस में बनाएगी पूरा बनाएगी टोटल सिंगल पहार में कौर्णा शिर जड़ सAudफा यह देखिजू राना सन्जापना पाहार में देखे सिड से बजर सहीत है यह देखिए जड़ सहीत इधर जड़ कितना वड़ा है 45 रुपईंस ब्रेंस नेपाली इन बाता कितना हो गया नहीं में रहा हमारे नहीं के मिर्णा है कोलों से तोरि हो से फार ने तॉडूरु से अब आप्ढे जिरोच में और अब कोती की बेंजिक तोर हमें आपना हरे लिए कि सब्रक्राइपल करने झाल